प्यारे विद्यार्थियों एवं अभिभावकों, आप सभी का हमारे चैनल Ideal Dev Classes में स्वागत है। विद्यार्थियों, पिछले लगभग डेढ़ वर्ष से भी अधिक समय से कोविड नाइन्टीन के चलते हमारी शालाएं बंद थीं, जिस जिसके चलते बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हुई। हालांकि महामारी बच्चों की शिक्षा में बाधा न बने, इस हेतु राज्य ने शिक्षक साथियों के सहयोग एवं विभिन्न माध्यमों से विद्यार्थियों की शिक्षा घर से सुचारू रूप से निरंतर रखने के लिए अनेक प्रयास किए। इन्हीं प्रयासों में एक प्रयास जो राज्य ने किया वह आपको याद होगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस में माह जुलाई अगस्त में आप सभी को रोचक एवं आकर्षक चित्रों से सजी गतिविधि आधारित अभ्यास पुस्तिका प्रयास प्रदान की, जिसे चरण प्रथम चरण था। हमें अब आपके शिक्षकों ने बताया कि आपको यह अभ्यास पुस्तिका बहुत पसंद आई और आपने खूब मन लगाकर उसकी गतिविधियों को पूरा किया था। इस वर्ष भी गर्मी की छुट्टियों में आपको मज़ेदार गतिविधियों को पूरा करने का मौका मिल पाए, इस हेतु राज्य आपको दोबारा प्रयास अभ्यास पुस्तिका प्रदान कर रहा है। मुझे विश्वास है कि आप इसे भी मुस्कुराकर मज़े से पूरा करेंगे। मेरा सभी अभिभावकों से अनुरोध है कि कृपया अपने बच्चों को इन्हें हल करने में पूरा सहयोग दें एवं उन्हें इसे करने के लिए प्रोत्साहित करें। आशा है कि आप सब को यह वर्कबुक हल करना एक सुखद एवं ज्ञानवर्धक अनुभव प्रदान करेगा। हमेशा की तरह आप अपने शिक्षकों के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वर्कबुक कैसे लगी। विद्यार्थियों, आपको ये प्रयास पुस्तिका जो है समग्र शिक्षा मध्य प्रदेश राज्य राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा प्राप्त हुई है। ये प्रयास पुस्तिका कक्षा तीन, चार व पाँच हेतु है और यह हमारा घर हमारा विद्यालय का चरण दो है। इसके पहले दो हज़ार इक्कीस में चरण एक था, ये दो हज़ार बाईस है। दो हज़ार बाईस में हमारा घर हमारा विद्यालय चरण दो। इसके तहत जो आपको वर्कशीट चार है वह बता रहे हैं। इसके पहले के वीडियो में हमने आपको वर्कशीट एक, दो, तीन बताए थे। चलिए हम वर्कशीट चार करते हैं। वर्कशीट चार में क्या है देख देखते हैं। प्रश्न नंबर एक क्या है, देखो, सोचो और बात करो। आपको यहाँ पे चित्र दिख रहा है, यह चित्र को देखना है, इसके बारे में सोचना है और आपको क्या करना है इसके बारे में बात करना है। देखिए, चित्र देखने से आपको समझ आ रहा है कि एक दरवाज़ा है, दरवाजे के पास एक महिला खड़ी हुई है, फिर उसी के साइड में एक टेबल पे टीवी रखी हुई है, फिर यहाँ पे दादाजी बैठे हुए हैं आराम कुर्सी पे और टेबल पे उनका चश्मा और छड़ी रखी हुई है। इस पे आपको क्या करना है, बात करना है, इनको देखना है, सोचना और बात करना है कि महिला क्या कह रही है दादाजी से, दादाजी कुर्सी पे क्या कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे सोचना है, समझना है और बात करना है। नेक्स्ट, अब अगला प्रश्न देखते हैं। पालतू जानवरों को घर से मिलाओ, पालतू जानवरों को घर से मिलाओ। जो पालतू जानवर हैं, आप जिन्हें आप घर में क्या करते हैं, पालते हैं, उन जानवरों को आपको कैसे मिलाना है, इस घर से मिलाना है जो घर में आप पालते हैं उन्हें। तो देखिए यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है उसे देख लेते हैं हम। हाँ, देखिए क्या है, सांप। ये क्या है, सांप। क्या इसको आप घर में पालते हैं? नहीं, तो आप इसको नहीं मिलाएंगे। ये क्या है, मुर्गी, तो मुर्गी को मिला दी हमने ये। उसके बाद शेर को पालते हैं क्या? नहीं। तोते को पालते हैं तो हाँ तोते को मिला दो। उल्लू को पालते हैं? नहीं। तो जिसे पालते हैं उसे मिलाना है, जिसे नहीं पालते उसे नहीं मिलाना है। तो हम सांप को नहीं पालते, उल्लू को नहीं पालते और शेर भी पालतू जानवर नहीं है। तो पालतू जानवर जो थे हमने उनको क्या किए घर से, जैसे तोता एक पालतू जानवर है, इसको हमने घर से मिला दिए। ये आपकी मुर्गी भी क्या है, पालतू जानवर है, और ये ऑलरेडी कुत्ता। तो जो पालतू है उन्हें आपको मिलाना था। तो ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न इसके बाद देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, संख्या वाले डिब्बे में रंग भरिए। संख्या वाले डिब्बे कौन से हैं, उसमें आपको रंग भरना है। तो आपको ये पहचानते होना चाहिए संख्या कौन सी होती है। संख्या एक दो तीन चार पाँच ये होती है संख्या। अक्षर कौन से होते हैं, क ख ग, और अल्फ़ाबेट क्या होते हैं, ए बी सी डी। अब हमारे प्रश्न में क्या कहा है उसने, प्रश्न में ये कहा गया है कि संख्या वाले संख्या वाले डिब्बे में रंग भरना है हमें। तो जो भी आपकी संख्या <coughs> देखिए यहाँ पर संख्या क्या है, एक है, तो इसमें आप क्या करेंगे, रंग भर देंगे। आप पेंसिल पकड़ेंगे, अपनी पेंसिल जो होंगी उससे यहाँ पे कलर भर देंगे। फिर का संख्या है क्या, नहीं, अक्षर है वो। तो उसके बाद तीन, देखिए तीन क्या है, संख्या है, इस पर क्या करेंगे आप, कलर भर देंगे। उसके बाद ए बी, ए पे भी नहीं, और उसके बाद संख्या क्या है, पाँच। तो आपको कलर किस में भरना है, ये रेलगाड़ी का डिब्बे में आपको क्या दिया है, संख्या दिया है, अक्षर दिया और अल्फ़ाबेट दिया है। तो आपको संख्या वाले शब्दों को, संख्या को पहचानना है और उसमें क्या करना है, कलर भरना। तो आपको बता दिए, एक संख्या इस पे कलर भर देंगे, तीन संख्या इस पे कलर भरेंगे और पांच संख्या इस पे कलर भर देंगे। फिर नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, जोड़ी मिलाओ। अब हमें क्या करना है, जोड़ी मिलाना है। तो सबसे पहले जोड़ी में क्या दिया है उसको हम समझ लेते हैं।
देखो पहला जो मुर्गी है, ये मुर्गी का मिलान किससे किया है, उसकी टांगों से। तो यहाँ पे हमें टांगों से मिलान करना है। तो यहाँ पे जो ये क्या है, बतख है, बतख की टांग, ये देखो ये टांग दिख रही है और ये टांग, तो ये सेम दिख रही है, तो इसका मिलान हम इससे कर देंगे। फिर उसका बाद उल्लू, उल्लू का मिलान, तो इसकी टांगें ये हैं, तो ये टांगें देखिए, टांग दोनों की टांगों को मिला दीजिए, ये टांग है तो ये इसकी टांग होंगी। फिर इसके बाद ये क्या है आपका कौवा, तो कौवा की टांगें ये होंगी। इस प्रकार से आपको जोड़ी मिलाना है। किससे, आपको एक उदाहरण के रूप में दिया हुआ था कि जो पैर है, किसके पैर कैसे हैं, पैरों के आधार पर आपको जोड़ी का मिलान करना था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। इसके बाद क्या दिया, कौन सा अलग घेरा, कौन सा अलग है घेरा लगाइए। यहाँ पे कौन सा अलग है, आपको घेरा लगाना है, घेरा यानी गोल डिब्बा बनाना है उस पर। देखिए ये भी कप है, इससे भी चाय पी जाती है, ये भी कप है, इससे भी चाय पिया जाता है, ये भी कप है, और ये बॉटल है, ये कप है और ये कप है। तो यहाँ पे सबसे अलग क्या दिख रहा है आपको, वो देख लीजिए। ये जो है बॉटल है, बॉटल सबसे अलग है। बॉटल क्या है, सबसे अलग है। तो हमें क्या कहा है, कौन अलग है, घेरा लगाइए। तो हमें बॉटल अलग लग रही है, इस पर हम क्या लगा देंगे, इस प्रकार से घेरा लगा देंगे। इस प्रकार से आपका ये पांचवा प्रश्न कंप्लीट हुआ। पांचवें प्रश्न के साथ ही आपका वर्कशीट जो चार है यहाँ पे क्या होती है, कंप्लीट होती है। तो विद्यार्थियों, यदि आपको हमारे द्वारा वर्कशीट चार जो बताई गई है यदि अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल Ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।